Hello friends, very good evening, welcome to Online Study Point. Friends, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फिजिक्स के वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो RRB NTPC GROUP D के साथ साथ अन्य सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट और हेल्पफुल है। फ्रेंड्स, इसका पार्ट वन मैंने पहले ही अपलोड कर दिया है, जो आपको हमारी प्लेलिस्ट पर जाकर मिलेगा। आज का वीडियो पार्ट टू है। तो आज का पहला प्रश्न है, किसी पिंड का भार क्या होता है? पृथ्वी पर सभी स्थानों पर समान होता है, ध्रुवों पर अधिकतम होता है, विषुवत रेखा पर अधिकतम होता है या मैदानों की अपेक्षा पहाड़ों पर अधिक होता है? तो फ्रेंड्स, जो पिंड होता है उसका भार क्या होता है? ध्रुवों पर अधिकतम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूस्थिर तुल्यकाली उपग्रह घूर्णन का आवर्तकाल कितना होता है? तो फ्रेंड्स, इसका आंसर है 24 घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदी में तैरता जलयान जब समुद्र में आता है तो यह थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है या थोड़ा सा नीचे डूब जाता है, एक ही सतह पर रहता है, या फिर जलयान के निर्माण पदार्थ के अनुसार थोड़ा और डूब या उठ जाता है। तो फ्रेंड्स, जब जलयान पानी पर तैरता है तो फ्रेंड्स थोड़ा सा ऊपर उठ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए आवश्यक यंत्र है। तो वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए जो यंत्र का उपयोग किया जाता है वो है बैरोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी पिंड का अधिकतम भार, यानी कि किसी पिंड का भार अधिकतम कहाँ पर होगा? वायु में, जल में, हाइड्रोजन में या निर्वात में? तो फ्रेंड्स निर्वात में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम किसकी संकल्पना की पुष्टि करता है? ऊर्जा संरक्षण, ताप संरक्षण, कार्य संरक्षण या इनमें से कोई नहीं? तो ऊष्मागतिकी का जो प्रथम नियम है फ्रेंड्स, वो ऊर्जा संरक्षण संकल्पना की पुष्टि करता है। नेक्स्ट है, अस्त होता हुआ सूर्य निम्न में से किस क्रिया के कारण लाल दिखाई देता है? यानी कि जब सूर्य अस्त हो रहा होता है तो उसके लाल रंग दिखने का मेन कारण जो है वो है प्रकीर्णन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य की आंख की रेटिना पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है यह वास्तविक और होता है? वास्तविक और क्या होता है? तो फ्रेंड्स उल्टा, यानी कि जब भी आपकी आंख पर कोई प्रतिबिंब बनता है तो उसका जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है फ्रेंड्स वो वास्तविक और उल्टा बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य दाढ़ी बनाते समय किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करता है? तो फ्रेंड्स मनुष्य दाढ़ी बनाते समय अवतल दर्पण का प्रयोग करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्षा की बूंद का गोल होने का मुख्य कारण क्या है? सतही तनाव, वातावरणीय घर्षण, वर्षा जल की श्यानता या पृथ्वी का गुरुत्वीय बल। यानी कि वर्षा की जो बूंद होती है उसके जो गोल होती है, जो राउंड में होती है फ्रेंड्स, उसका मुख्य कारण क्या है? सतही तनाव।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक होता है? तो फ्रेंड्स प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिग्मोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किससे नापने के लिए किया जाता है? तो पिग्मोमीटर का उपयोग घनत्व को मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे की चमक का क्या कारण है? हीरे की जो चमक का मेन कारण होता है वो प्रकाश का आंतरिक परावर्तन, क्योंकि जब भी प्रकाश की किरणें इस पर पड़ती हैं तो किरणें इस पर अंदर आप मतलब इसमें किरणें क्या होती फंस जाती है, इसलिए जो हीरा है बहुत चमकदार दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश को भिन्न भिन्न रंगों में विभक्त करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? जैसे कि आप सबको पता है कि जो श्वेत प्रकाश होता है जब वो प्रिज्म से गुजरता है तो वह सात रंगों में विभक्त हो जाता है। नेक्स्ट है, जल का तालाब कम दिखाई देता है, इसका क्या कारण है? यानी जो तालाब होता है वो जल जब उसमें होता है तो कम गहरा दिखाई होने का मेन कारण है फ्रेंड्स परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश का वेग सबसे पहले किसने नापा था? तो प्रकाश का वेग सबसे पहले रोमर ने नापा था। नेक्स्ट है, एक समान नेत्र के लिए सुस्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या होगी? यानी कि एक व्यक्ति के लिए न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए देखने के लिए? तो फ्रेंड्स 25 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, न्यूटन का पहला गति नियम संकल्पना देता है, यानी न्यूटन का जो पहला नियम है फ्रेंड्स वो जाड़त्व की संकल्पना देता है। नेक्स्ट है, रेडियो एक्टिवता की परिघटना की खोज किसने की थी? तो रेडियो रेडियो एक्टिवता की खोज की थी बेकरेल ने। नेक्स्ट है, नाभिकीय रिएक्टर में कौन से, कौन सा पदार्थ ईंधन का काम करता है? तो नाभिकीय रिएक्टर में फ्रेंड्स यूरेनियम जो होता है वो ईंधन का कार्य करता है। नेक्स्ट है, सौर प्रणाली की खोज किसने की? तो फ्रेंड्स सौर प्रणाली की खोज केपलर ने की थी। नेक्स्ट है, अस्थायी चुंबक बनाए जाते हैं। अस्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं? तो नर्म लोहे के। नेक्स्ट है, चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक होता है। चुंबकीय फ्लक्स का मात्रक फ्रेंड्स वेबर होता है। नेक्स्ट है, मुख्य रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? तो मुख्य रूप से निलंबित चुंबकीय सुई मेनली आप देखोगे उत्तर और दक्षिण दिशा में टिकती है, क्योंकि आप देखे होंगे इसमें दो ध्रुव बनाए जाते हैं, एक उत्तर एक दक्षिण, क्योंकि ये हमेशा दक्षिण ध्रुव और उत्तरी ध्रुव को प्रदर्शित करते हैं। नेक्स्ट है, मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबकीय सुई अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाती, यानी कि जो लटकी हुई चुंबकीय सुई होती है वो अक्ष और भौगोलिक अक्ष के साथ कितना कोण बनाती है फ्रेंड्स? 18 डिग्री का कोण बनाती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सर्वोत्तम विद्युत चालक है? यानी कि विद्युत का सर्वोत्तम चालक होता है चांदी। नेक्स्ट है, प्रकाश की चाल कितनी होती है? निर्वात में प्रकाश की चाल कितनी होती है? तो फ्रेंड्स निर्वात में जो प्रकाश की चाल होती है वो तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड होती है। नेक्स्ट है, तेल का एक बैरल लगभग कितने के बराबर होता है? यानी कि एक बैरल में कितने लीटर तेल आता है? तो एक बैरल में एक सौ उनसठ लीटर तेल आता है। नेक्स्ट है, हेलीकॉप्टर का आविष्कार किसने किया था? तो हेलीकॉप्टर का आविष्कार ब्रिक वेट ने किया था। नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम से शुरू हुआ, उन्होंने किसकी खोज की थी? तो अल्फ्रेड नोबेल ने खोज की थी डायनामाइट की। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा फिजिक्स की जो 3000 प्रश्नों की सीरीज है, आज पार्ट टू था। यदि वीडियो आप सभी को अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट बॉक्स में फीडबैक जरूर दें और यदि आपको इन सभी क्वेश्चंस के आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में आंसर भी करें। Thanks for watching this video.